और अब बाद बरबादी की आग की करेंगे कि दिली से अमबाला तक और फरीदाबाद से रामबन तक कल आग ने भारी तबाही मचाई है ऐसी कई तस्वीर हम आपको दिखा लेते हैं राम बन के पास आग से बारा मकान तबा हो गए तो वही फरीदाबाद की तिमबा फाक्टरी आग की लप्तों की भेड चड़ गई अमबाला में कपड़े के तीन मंजिला शोरूम में आग लग गई यह पूरा शोरूम जलकर खाप हो गया दिल्ली के मुंडका में खिलोना गोदाम में आग से काफी बरबादी हुई लेकिन सबसे डर्दनाख हाथ सा दिल्ली के फर्ष बाजार में हुआ जहां सिलेंडर ब्लाक होने से आग में चार लोग की जन चली गई दिल्ली में बड़ा हादसा बाजार में सिलेंडर ब्लास्ट चार लोगों की मौत एक जख्मी यह दिल्ली का फर्ष बाजार इलाका है इस मकान में तबाही का मनजर साफ नजर आ रहा है पूरा घर जला हुआ और बिक्रा हुआ नजर आ रहा है फर्श वाजार थाना इलाके के विश्वास नगर की भीकम सिंग कालोनी में बने इस मकान में गैस सिलिंडर की रिफिलिंग और गैस चुलहे की मरमत का काम होता था रात के करी 12 बजे यहां सिलिंडर ब्लास्ट हुआ और चंद पलों में यहां की पूरी सुज़त बिगड़ गई ब्लास्ट में चार लोगों की मौत की खबर है जबकि एक काईला चल रहा है हम इस वक मौझूद है भीकमसी कलोनी अलाके में दरसल यही वो मकान है जहां पर गैस के जो चूले हैं उनकी रिपेरिंग का काम होता था उसके साथ साथ चोटे चोटे जो गैस स्लेंडर सोते हैं उनकी रिफलिंग का भी काम होता था अचानक से साड़े बारा बजे के आज पास इस घर के अंदर जो है वो ब्लास्ट होता है और उसके बाद इस मकान के अंदर जो तस्वीरे हैं आपको दिखाना चाहूँगा कल दिल्ली शहर आग की कई घटनाओं का गवाह बना ये तस्वीर दिल्ली के टुगलकाबाद एक्स्टेंशन की है यही की गली नमबर आठ में स्थिद, फरनीचर और मिठाई की चार दुकानों में कल शाम आग लग गई तस्वीरों में आग की भयावता आप देख सकते हैं आग की खबर लगते ही दमकल की साथ गाड़िया मौके पर पहुंची काफी मशक्कत के बाद आग पर खाबू तो पालिया गया लेकिन दुकान जलकर राख हो गए पुलिस के मताबिक एलपेजी सेलेंडर की रिफिलिंग के दोरान आग लगने की खटना हुई दिल्ली में आग की एक अन्य खटना बाहरी दिल्ली के मुनका उद्योगी के लाके में हुई यहां खिलाउने का एक गोदाम आग में जलकर राख हो गया आग इतनी भीशन थी के इसे बुझाने के लिए दमकल की दरजन भर से ज्यादा गाड़ियों को लगाया गया कई घंटों की कई मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका घनिमत यह जही के साग में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है ओपी शुकला के साथ तनसीम हैदर दिल्ली आज तक